Hello friends, Isha kitchen में आपका एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ एक नई डिज़ाइन केक की लेके आए हैं, जो एकदम यूनिक है, अच्छी है, बहुत ही अच्छी लगेगी। इसको अभी हम बताएँगे नहीं आपको कैसे बनाना है, ये सब बताएँगे। आपको देख के ही खुद समझ में आ जाएगा कि हमने बनाया क्या है। तो हमने सबसे पहले बेस लिया है। बेस में हमको एक डिज़ाइन जैसी बनानी तो आप कुछ भी ले सकते हैं, चाहे आप वो कैप मेजरमेंट वाला जो कप है वो या कटोरी गिलास आप कलचुल भी ले सकते हैं। उसमें क्रीम में हमने डिप किया है और ऐसे सर्कल बनाते जाएँगे चारों तरफ, एक फ्लावर जैसा चारों तरफ सब बन जाएगा। तो इस तरह आपको बनाना है। ये डिज़ाइन आप चाहें तो नहीं भी बना सकते हैं, बीच में केक रहेगा। तो अब हम केक बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने आइसिंग करके पहले से रखा है आधे घंटे के लिए फ्रिज में, Black Currant Flavour में है। अब ये हमने वाइट क्रीम में येलो कलर मिलाकर तैयार किया है। तो ये हमको इस तरह बनाना है, थोड़ा सा डोम शेप देना है केक को ऊपर से। तो अब हम कैसे बनाएँगे ये आप देखिए। तो बस हमको क्या है, ऐसे ही टेढ़ी मेढ़ी टेढ़ी मेढ़ी ऐसे लाइनिंग लेनी है येलो कलर से। आप चाहें तो इस जगह पर ऑरेंज भी लगा सकते हैं, ऑरेंज भी मतलब अच्छा लगेगा यहाँ पे, जैसा हमने येलो लिया है। आपको समझ में बाद में आएगा कि हम बना क्या रहे हैं। अब हमने ये पत्ती वाली जो नोज़ल होती है वो ली है और वाइट क्रीम में ही पिंक कलर मिलाया है और Black Currant का जो एसेंस आता है वो हमने इसमें डाला है। आप चाहें तो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर, जो भी फ्लेवर आप बनाना चाहते हैं बना लीजिए, लेकिन ये जो हम बना रहे हैं वो पिंक कलर में ही रहता है। आप उसमें स्काई ब्लू भी बना सकते हैं। तो ये देखिए हमने पत्ती वाले जो नोज़ल से हमको पहले अंदर की तरफ हमको इसकी सारी पत्तियाँ बनानी है। तो देखिए अब आपको समझ में आ गया होगा कि हमने बनाया क्या है। जी हाँ फ्रेंड्स, ये कमल बनाया है, लोटस एकदम अच्छा सा दिख रहा है, पूरा मेरा कंप्लीट हो गया है। सारी पत्तियों को जैसे हमने ऊपर की तरफ बनाया था, बाद में हमको बाहर की तरफ बनाना है। जैसे एक लिया था, मेरा वो वीडियो मिस हो गया है। तो जैसे कि हमने बताया कि ये लोटस बनाया है, आप लोगों को देख के समझ में आ गया होगा। तो अभी थोड़ी सी और फिनिशिंग बाकी है, तो वो बाकी भी फिनिशिंग आपको दिखा देते हैं। तो ये हमने जेल लिया है, न्यूट्रल जेल जो आता है वो लिया है। इसमें हाफ एक टी बड़ा चम्मच हमने जेल लिया और आधा चम्मच पानी डाला है। आप चाहें तो पानी न डालें। इसको हमने बनाया है लिक्विड जैसा रहेगा, मतलब बहुत ज़्यादा लिक्विड नहीं करना है। इसको हमको ड्रॉप ड्रॉप इस पे दिखाना है, जिसमें ये लगेगा कि फूल के ऊपर ओस गिरा हुआ है। तो इस तरह आपको कहीं भी हर जगह जगह मतलब इसको ड्रॉप ड्रॉप कर देना है, चाहे बीच में थोड़े से कर दीजिए, बीच बीच में और चारों तरफ पत्तियों पे जो पत्तियां हैं उस पर कर दीजिए। तो इस तरह हमने करने के बाद ये मेरा नीचे हमने लीव्स बना दिया और इस पर हमने सिल्वर कलर का ग्लिटर स्प्रे कर दिया है। आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप सिल्वर या गोल्डन कुछ भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट वीडियो में आपसे बहुत जल्द मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।